Hey everyone, my name is Gaurav और जैसे कि आप सबको पता है, हम यहाँ पर नाइन चैप्टर सीक्वेंस and series को देख रहे हैं और आज की वीडियो के अंदर हम क्या करने वाले हैं, 9.2 जो एक्सरसाइज है जो कि आपके पास अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के ऊपर है, उसको हम देखने वाले हैं कि वो किस तरह से उनके क्वेश्चंस आते हैं, हमारे जो कंसेप्ट है उनको और ज्यादा क्लियर करेंगे क्वेश्चन के थ्रू। क्लियर? तो क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। लेकिन क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले यदि आपके कंसेप्ट क्लियर नहीं है, यस, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के यहाँ पर एन टर्म्स का फॉर्मूला क्या होता है, सम का फॉर्मूला क्या होता है, बात करें अर्थमेटिक मीन क्या होता है, यदि आपको ये क्लियर नहीं है तो प्लीज आप लास्ट वाले वीडियो लेक्चर को एक बार देख लीजिए, क्योंकि वहां से कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे तो क्वेश्चन करने में थोड़ी आसानी हो जाएगी, राइट now. Okay, तो चले यहाँ पर बात करें तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के ऊपर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कह रहा है यहाँ पर? क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है find the sum of odd integer number, yes, from one to two thousand one तक। यस, आपके पास क्या होना चाहिए, ऑड इंटीजर नंबर का सम होना चाहिए आपके पास यहाँ पर। अब देखिए बात करें ऑड इंटीजर नंबर्स के बारे में तो उनका हमें क्या निकालना है, सम निकालना है। तो पहले मैं बात करूंगा ऑड इंटीजर नंबर कौन कौन से होंगे। तो पहला ऑड इंटीजर नंबर होगा आपके पास यहाँ पर, ओके, यहाँ पर आपके पास क्या होगा, वन होगा, देन आपके पास यहाँ पर होगा थ्री, देन आपके पास होगा यहाँ पर फाइव, फाइव के बाद होगा आपका सेवन, सेवन के बाद हो जाएगा आपके पास नाइन, ओके, देन आपके पास लास्ट में चलते चलते आपके पास क्या होगा यहाँ पर टू थाउजेंड क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। ओके, क्लियर। तो ये आपके पास नंबर होते हैं। अब देखिए ये नंबर है आपके पास, तो मैं यहाँ पे क्या बोलूंगा कि ये जो नंबर है आपके पास, ये आपके पास क्या होगा, ए वन हो जाएगा, ए टू हो जाएगा, A three, then A four, A five and and so on करते करते ये मुझे नहीं पता कहाँ पर है, ये टू थाउजेंड वन कहाँ पर मिलेगा मुझे, आ, लेकिन नहीं पता है तो मैं काम करता हूँ इसे ए एन घोषित कर देता हूँ। यस, ए एन घोषित कर दिया मैंने इसको। अब मैंने ए एन घोषित किया है यहाँ पर, तो ए एन की वैल्यू हम निकाल सकते हैं। अब कैसे निकालेंगे यहाँ पर और किस तरह से निकालेंगे तो जरा समझते हैं यहाँ पर। और सबसे पहले यहाँ पे ये चीज पता करें यहाँ पर कि ए क्या है, तो ए मुझे पता चल चुका है वन है, डी क्या है तो डी भी मुझे पता है क्या है यहाँ पर टू टू है, तो मैंने टू बना लिया यहाँ पर। और जो हमने ए एन को यहाँ पर घोषित किया था, मतलब यहाँ पर ए एन को डिफाइन किया था यहाँ पर, तो वो हो गया टू थाउजेंड वन हो गया। क्लियर। अब यहाँ से हम एन निकाल सकते हैं। एन कैसे निकालेंगे यहाँ पर, फॉर्मूला पता है ना, बिल्कुल पता है। क्या फॉर्मूला होता है यहाँ पर बात करें तो मैं यहाँ पर L is equal to A plus N minus one into D लगाऊंगा। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा यहाँ पर, सर ये एल कैसे लगा दिया आपने यहाँ पर, ए एन का फॉर्मूला तो ए एन होता है। मैंने आपको ये भी बोला था कि जब मुझे लास्ट टर्म पता होगी तो मैं ये फॉर्मूला अप्लाई कर दूंगा, और जब मुझे लास्ट टर्म नहीं पता होगी, कोई ऐसे ही रैंडमली नंबर निकालना होगा तो मैं यहाँ पर इसको ए एन बना दूंगा। तो दोनों पॉसिबल है, दोनों सेम फॉर्मूला ही है, फॉर्मूले के अंदर कोई चेंजेस नहीं है। आप चाहें तो यहाँ पर ए एन भी लगा सकते हैं, उससे भी आपका आंसर मिल जाएगा और इससे भी आंसर मतलब मिल जाएगा, दोनों तरफ से आंसर मिल जाएगा मतलब। ओके, तो यहाँ पे बात करें ए एल की वैल्यू, एल की वैल्यू कितनी है आपके पास बात करें तो वो आपके पास है दो हज़ार एक है, और उसके बाद टू थाउजेंड वन है। ओके, ए की बात करूं तो ए की वैल्यू कितनी है, वन है, प्लस यहाँ पर एन नहीं पता है और यहाँ पर एन माइनस वन हो गया। डी कितना था, डी आपके पास था टू, राइट ना।
ओके, ये इधर गया माइनस वन हुआ, माइनस वन इधर तो कितना हो गया, टू थाउजेंड हो गया। टू थाउजेंड के अंदर टू का डिवाइड किया वन थाउजेंड हो गया। तो एन माइनस वन की जो वैल्यू आपके पास निकल के आई है वो कितनी आई है आपके पास यहाँ पर, आपके पास बात करें two thousand divided by two is equal to कितना हो गया, यहाँ बात करें वन थाउजेंड हो गया। कितना आपके आपके पास यहाँ पर वन थाउजेंड हो गया। अब ये माइनस वन है उधर जाएगा तो किसमें बन जाएगा, प्लस वन बन जाएगा। तो एन की वैल्यू आपके पास कितनी आई है, वन थाउजेंड वन निकल के आ गई है। एन की वैल्यू कितनी निकल के आई है, one thousand one. Okay, one thousand one आ गई। क्या हमें एन चाहिए था? नहीं चाहिए था। तो हमने निकाला क्यों? अरे हमें यहाँ पर सम निकालना था। क्या निकालना था यहाँ पर? सम निकालना था। और जब हमें सम निकालना था तो सम का फॉर्मूला हमें पता है। ओ शिट, क्वेश्चन नंबर टू निकल गया। देखिए सम निकालने के लिए सम का फॉर्मूले की बात करें यहाँ पर तो सम का फॉर्मूला हमें पता है। क्या फॉर्मूला होता है जरा बात करें तो मुझे तो यही पता है, S N is equal to N divide by two A plus L. Sir ये क्यों लगाया आपने यहाँ पर? तो मैंने ये फॉर्मूला बताया था, जब मैंने यह फॉर्मूला डिराइव बताया था यहाँ पर, तो फॉर्मूला बताते वक्त मैंने आपको एक चीज और बोली थी कि जब जब मुझे लास्ट टर्म पता होगी तब तब मैं वो शॉर्ट वाला फॉर्मूला ही लगाने वाला हूं, मैं लॉन्ग मेथड से नहीं जाऊंगा, शॉर्ट फॉर्मूले से यूज करूंगा। अब जब मैंने शॉर्ट मेथड से यूज किया है तो मैं एस एन निकाल सकता हूं और एस एन की वैल्यू, एन की वैल्यू, एन की वैल्यू कितनी निकाली मैंने, one thousand one. Yes, N, N के एन की वैल्यू कितनी वाली, one thousand one divided by two. A की वैल्यू कितनी है आपके पास यहाँ पर, ए की वैल्यू वन है, ए की वैल्यू कितनी है वन, तो ये हो गया वन। एल की वैल्यू लास्ट वैल्यू, लास्ट कितनी है टू थाउजेंड वन, तो ये हो गई टू थाउजेंड आपके पास हो गया वन, राइट ओके। तो अब देखिए टू थाउजेंड वन और plus one two thousand two, two thousand two divide by two तो कितना हो गया जरा बात करें तो S N is equal to आपके पास हो गया वन वन जीरो मल्टीप्लाई और ये हो गया टू टू, यहाँ पे बात करें फिर से टू वन जा टू डबल जीरो फिर वन जा टू वन जा टू, तो ये आपके पास आ गया। क्लियर। अब मल्टीप्लाई कराएं तो मल्टीप्लाई करवा देते हैं, बहुत आसान है। देखिए one triple zero one, one triple zero one, okay, one zero zero और हो गया one, right now one zero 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 zero, उसके बाद फिर से करता हूँ यहाँ पर जीरो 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 जीरो, उसके बाद देखिए फिर से करता हूँ यहाँ पर तो जी कितनी बार आएगा यहाँ पर, देखिए वन आएगा और one hundred one thousand one आ जाएगा, तो ये हो गया वन, उसके बाद आपके पास आ गया जीरो जीरो और वन। क्लियर। अब राइट आपके पास क्या आया आंसर यहाँ पर, वन आ गया, देन जीरो आ गया, देन जीरो आ गया, देन आपके पास टू आ गया, देन जीरो आ गया, देन जीरो आ गया, देन क्या आ गया वन आ गया। तो एस एन की जो वैल्यू आपके पास निकल के आई है वो कितनी आई है, one double zero two double zero one आ गई आपके पास यहाँ पर। इस तरह से आप अपना रिजल्ट निकाल सकते हैं। क्लियर समझ आ गया यहाँ पर। और ये कैलकुलेशन आपको करनी है, मैं यहाँ पे रफ कर देता हूँ फटाफट फटाफट, क्योंकि आप वापस कीजिएगा। ओके डन। तो इस तरह से आप अपना रिजल्ट निकाल सकते हैं। क्वेश्चन था ना इजी। चले नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चले। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है find the sum of all natural number लाइंग बिटवीन, यस आपके पास लाई किसके बिटवीन कर रहा है यहाँ पर 100 एंड 1000 के बीच में, which are multiple of multiply of 5, multiply और 5 मल्टीप्लाई 5 होना चाहिए, इन दोनों के बीच में लाई करना चाहिए यहाँ पर। मतलब मैं बात करूं देखिए 1100 से तो आपके पास ग्रेटर देन होना चाहिए एक्स की वैल्यू एंड लेस देन होनी चाहिए 1000 के अकॉर्डिंग, क्लियर। इक्वल टू का साइन है नहीं यहाँ पर, और क्या होनी चाहिए 5 की मल्टीपल होनी चाहिए। उन नंबर की सीरीज बनानी है और उसका हमें क्या निकालना है, उसका हमें यहाँ पर सम निकालना है। ओके क्लियर, तो निकालें यहाँ पर। तो सबसे पहले मैं बात करूं यहाँ पर देखिए ए वन के बारे में, फिर बात करूंगा ए टू, फिर बात करूंगा ए थ्री, फिर बात करूंगा ए फोर, और उसके बाद बात ही करना बंद कर दूंगा इससे। ओके, तो अब मैंने यहाँ पे बात करनी बंद की, तो पहले नंबर क्या होगा यहाँ पर 100 से बात करें तो 100 से बात करी तो इन्होंने बताया 105 मेरा अगला नंबर है, इन्होंने बोला 110 अगला नंबर है, इन्होंने बोला 115 अगला नंबर है, और उन्होंने आगे से मैंने पूछा ही नहीं और पूछा ही नहीं, और मैंने इनसे पूछ लिया ए एन आप बता दीजिए ए एन कौन सा नंबर दोगे आप यहाँ पर, तो ए एन ने बोला मैं यहाँ पर 995 नंबर दूंगा। बोले आप 1000 दोगे क्या? बिल्कुल नहीं देंगे क्योंकि वो आपके पास इंक्लूडिंग में नहीं है। तो फर्स्ट नंबर मिल गया, लास्ट नंबर मिल गया, सब निकाल सकते हैं बहुत आसानी से। कैसे निकालेंगे जरा बात करते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले मैं ए एन का फॉर्मूला लगाऊंगा यहाँ पर। अब ए एन का फॉर्मूला लगाया तो ए एन का फॉर्मूला बोला यहाँ पर A N is equal to A plus, अब बोलेंगे सर एल क्यों नहीं लगाया, तो मैं आपको दोनों ट्राई करके बता रहा हूँ कि दोनों की दोनों जो फॉर्मूला होता है वो सेम ही काम करता है। क्लियर। तो A N is equal to, A N की वैल्यू कितनी है 995 is equal to A की value 105 plus N minus one plus D की वैल्यू कितनी है 5, राइट नाउ। ओके, आ, फिर क्या करें, सब्ट्रैक्शन करते हैं। सब्ट्रैक्शन किया यहाँ पर और डिवाइड भी 5 कर दिया यहाँ पर, तो मैं तो सीधा एन माइनस वन की वैल्यू लिखूंगा। एन माइनस वन की वैल्यू देखिए फाइव माइनस फाइव क्या है जीरो, आपके पास क्या है यहाँ पर 9, और उसके बाद आ गया आपके पास 8 डिवाइड बाय 5। क्लियर, ये आपके पास आ गया। अब आप क्या करेंगे यहाँ पर डिवाइड कर देंगे, करें डिवाइड, देखिए फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव हो गया, पीछे रह गया आपके पास कितना थ्री, थ्री और नाइन, थ्री और नाइन मतलब thirty seven, thirty five, thirty seven, seven five जा थर्टी फाइव, फाइव और कितना हो गया फोर, और फोर्टी कितनी बार आएगा एट बार आ जाएगा। ये आपके पास आ गया, माइनस वन उधर ऐड कर दो तो एन की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ पर 179 आ चुकी है। एन की वैल्यू 179 आ गई है, तो यहाँ से आप सम निकाल सकते हैं। निकाले यहाँ से सम आपके पास यहाँ पर, तो यहाँ से मैं सम निकालने जा रहा हूँ, पहले पेपर ऐड कर लेता हूँ यहाँ पर। ओके, तो सम निकालें यहाँ पर। सम का फॉर्मूला क्या बोलेगी आप यहाँ पर, सम का फॉर्मूला बोलूंगा S N is equal to N by two bracket close A plus N. यही लगाऊंगा भाई, बड़ा वाला फॉर्मूला नहीं लगाऊंगा क्योंकि मुझे थोड़ा काम शॉर्ट में करना अच्छा लगता है, तो इसलिए मैं यहाँ पर एस एन लगाऊंगा। एन की वैल्यू मुझे पता चल गई है कितनी है, 179 डिवाइडेड बाय 2 हो चुका है यहाँ पर। ए की वैल्यू कितनी है, 105 है, तो ये हो गया 105 प्लस, ओके, उसके बाद कितनी है, 995, 995 आपके पास हो चुकी है। क्लियर। अब देखिए एस एन की वैल्यू निकालें, 179 डिवाइडेड बाय 2 और इन दोनों का एडिशन 5 और 5 हो गया 10, कैरी 1, 9 और 1 हो गया 10, कैरी 1, 9 और हो गया 10, 10 और 1 हो गया आपके पास 11, तो ये हो गया आपके पास 11। क्लियर। ओके, अब 2 से कैंसिल आउट करना स्टार्ट करें, करते हैं। देखिए 2 से कैंसिल आउट करूँ, देखिए 2 1 जो 2 हो गया, 2 1 जो 2 हो गया, तो 2 5 से आप यहाँ बोलेंगे 10, फिर बच जाएगा 1, फिर 2 5 से 10, फिर आपका आ गया 0, तो ये आपका आ गया। S N is equal to आप क्या बोलेंगे, 179 into five hundred five fifty, five hundred fifty, okay, five five zero, okay, और मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ यहाँ पर 179 इंटू 555, ओके, तो नाइन फाइव से कितना, नाइन फाइव से हो गया 45, 45 का 5 कैरी लग गया आपके पास 4, सेवन फाइव से कितना हो गया, सेवन फाइव से हो गया 35, 35 और 4 हो गया 39, 39 का 9 कैरी लग गया आपके पास 3, 5 वन जा 5 और 5 और 3 हो गया यहाँ पर 8, यहाँ पे 5 लिखूंगा, यहाँ 9 लिखूंगा, देन यहाँ पे 8 लिखूंगा, यहाँ पे 5 लिखूंगा, 9 और 5 कितना हो गया यहाँ पर बात करें 14 हो गया, 14 का 4 कैरी लग गया 1, 9 और 9 हो गया यहाँ पर 18, 18 का 1 कैरी लग गया 1, 8 और 1 हो गया 9, तो S N is equal to आप फाइनली कितना लिखेंगे, 9845 लिख देंगे। क्लियर। और ये आपका क्या होगा, आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया यहाँ पर, बहुत ही सिंपल है, यहाँ पर बहुत ही सिंपल तरीके से करना है, राइट। चले नेक्स्ट यहाँ पर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपके पास यहाँ पर, तो चले देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन बोला है in an AP is the first term is 2, मतलब पहली जो टर्म है आपके पास कितनी है, 2 है, और sum of the first 5 term, मतलब पहली जो 5 टर्म्स है, यस यहाँ पे बोला गया है as the 1/4 of the next 5 term, मतलब अगली 5 टर्म्स का क्या आपके पास बात करें यहाँ पर 1/4 है। तो आपको निकालना है, यहाँ पर शो करना है कि जो 20 टर्म होगी उसकी जो वैल्यू होगी वो आपके पास क्या होगी, ये होगी, ये आपको क्या करना है, शो करना है। अब आप कैसे कर सकते हैं, इस तरह का रिजल्ट कैसे निकल सकता है वो जरा बात करें यहाँ पर। तो मैं बोलता हूँ आपका जो ए वन है उसके बाद बात करें ए टू, देन आपके पास A three, then A four आ गया, ए फाइव आ गया, देन आपके पास A six, A seven, A eight, A nine और आपके पास क्या आ गया यहाँ पर ए टेन आ गया। क्लियर। अब देखिए जो फर्स्ट 5 टर्म्स है, फर्स्ट 5 टर्म्स की बात करूं, मतलब ये आपके पास फर्स्ट टाइम और ये नेक्स्ट 5 टर्म्स है, ये आपके पास क्या है, आपके पास इसका क्या है, ये 1/4 है, इसका ये 1/4 है, तो मैं क्या करता हूँ इसका 1/4 कर देता हूं, तो आपके पास दोनों वैल्यू क्या आ जाएगी, इक्वल आ जाएगी, और इक्वल आने से आपके सारे आंसर भी आ जाएंगे। अब यहां पे क्या बोला है कि ए की जो वैल्यू है वो 2 है और डी मुझे नहीं पता है, तो डी मुझे भी नहीं पता, तो इसको भी नहीं पता, तो कोई बात नहीं, डी को डी रहने देते हैं। डी को डी रहने दिया तो यहां पे क्या आया, यहां हो गया 2, यहाँ हो गया टू प्लस डी, यहाँ पर क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे आप यहाँ पर टू प्लस टू डी लिख देंगे यहाँ पर। देन आपके पास यहाँ पर क्या लिखेंगे, टू प्लस यहाँ पर थ्री डी लिख देंगे। देन यहाँ पर टू प्लस आप क्या लिखेंगे, यहाँ पर फोर डी लिख देंगे, राइट। अच्छा देखिए यहाँ पर इसका मैं एस एन की बात करूं, एस एन नंबर वन दे देता हूं यहाँ पर, मतलब इन दोनों का इसका सम। देखिए टू वन टाइम आ गया, one two three four and five time आ गया, टू फाइव टाइम मतलब कितना हो गया यहाँ पर बात करें टेन आ गया यहाँ पर, क्लियर। उसके बाद आपका लगा यहाँ पर प्लस, देन यहाँ पे देखिए यहाँ पर हो गया फोर, फोर और हो गया फाइव, और फाइव और फाइव कितना हो गया यहाँ पर टेन, यस फाइव और फाइव हो गया यहाँ पर टेन डी आपका आ गया। अब नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट के लिए आप क्या लिखेंगे, ए प्लस फाइव डी लिखेंगे यहाँ पर, उसके बाद लिखेंगे ए प्लस सिक्स डी लिखेंगे यहाँ पर, प्लस यहाँ पर ए प्लस यहाँ पर सेवन डी लिखेंगे, देन आपके पास यहाँ पर ए प्लस नाइन डी लिखेंगे, और उसके बाद आपके पास यहाँ पर एट डी आ जाएगा, देन आपके पास क्या आ गया ए प्लस नाइन डी आ जाएगा, राइट। तो ये आपके पास आ गया। अच्छा इसके बाद करें तो यहाँ पर मैं एस एन टू दे देता हूं यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पर ए की वैल्यू कितनी है, ए की वैल्यू टू है, तो ये आपके पास आ गया टेन आ गया यहाँ पर, प्लस यहाँ पर साइन लग गया। अब इनका एडिशन की बात करूं, इनका एडिशन मतलब यहाँ पर कितना हो गया five plus six plus seven plus eight plus nine, इनका एडिशन करना है, ओके। आ, इनका एडिशन कितना आता है जरा बात करें यहाँ पर, तो किसका एडिशन करना है, five plus six plus seven plus यहाँ पर बात करें एट प्लस कितना हो गया नाइन, राइट, ओके। देखिए कैसे कर सकते हैं यहाँ पर, देखिए यहाँ पर फाइव और सिक्स कितना हो गया, यहाँ पर बात करें इलेवन, ये तो हो गया इलेवन, ये हो गया नाइन, नाइन प्लस इलेवन हो गया आपका कितना हो गया ट्वेंटी। यहाँ बात करें सेवन से हो गया सेवन, सेवन टू फोर्टीन, फोर्टीन वन हो गया फिफ्टीन, फिफ्टीन यहाँ पर ऐड करेंगे तो कितना हो गया थर्टी फाइव, तो यहाँ पे आपका हो गया थर्टी फाइव, आपके पास क्या हो गया डी आ गया, राइट, ओके। अब इन दोनों के बीच में क्या रिलेशनशिप दे रखा है, ये बोला है ये कम है और ये ज्यादा है, और ये इसका क्या है वन फोर्थ है। मैं काम करता हूं इसके साथ वन फोर्थ लगाता हूं और यहां पे इसको एज इट इज रहने देता हूं। इसका मतलब क्या हुआ, टेन प्लस टेन डी को एज इट इज रहने दिया मैंने यहाँ पर, इसकी जगह मैंने क्या लगा दिया वन बाई फोर लगाया यहाँ पर, क्या लगाया मैंने यहाँ पर वन बाई फोर लगाया यहाँ पर, और ten plus thirty five D as it is रहने दिया मैंने यहाँ पर, क्लियर। इससे आप अपना रिजल्ट निकाल सकते हैं, ओके। तो कैसे निकालेंगे यहाँ पर, फोर्टी को मल्टीप्लाई फोर से मल्टीप्लाई करें तो ये हो गया फोर्टी प्लस यहाँ पर बात करूं फोर्टी डी हो गया यहाँ पर इज इक्वल टू यहाँ हो गया टेन प्लस यहाँ पे हो गया थर्टी फाइव डी हो गया, ओके। एक काम कीजिए आप यहाँ पे क्या कीजिए, इसको इधर मल्टी इधर भेज दीजिए, तो माइनस का हो गया यहाँ पर, ये इधर जाएगा तो ये माइनस का हो गया यहाँ पर, तो डी की वैल्यू कितनी हो गई फोर्टी माइनस थर्टी फाइव हो गया, तो आपके पास हो गया five D is equal to ten minus forty करेंगे तो कितना हो गया यहाँ पर थर्टी, विद नेगेटिव साइन का थर्टी, तो डी की वैल्यू कितनी हो गई यहाँ पर माइनस का थर्टी डिवाइड बाय फाइव हो गया, और फाइव सिक्स का कितना हो गया यहाँ पर थर्टी माइनस का सिक्स हो गया। इसका मतलब डी की वैल्यू कितनी हो गई माइनस का सिक्स आ गई है, तो डी आपके पास आ गया कितना, माइनस का सिक्स, और डी आपको नहीं पता था तो अब आपको पता चल चुका है। देन मैं बात करूं ए की वैल्यू आपके पास कितनी है, टू है, तो ए की वैल्यू आपके पास आ गई, आपके पास कितनी आ गई है यहाँ पर टू आ चुकी है। अब आपसे बोला जा रहा है यहाँ पर so that twenty, yes so that twenty terms is minus one one two. तो अब आपको क्या शो करना है कि ट्वेंटी जो टर्म है वो आपके पास ये होने वाली है। तो ट्वेंटी टर्म कैसे निकालेंगे यहाँ पर बात करें तो A N is equal to क्या दे रखा है आपके पास, बात करें यहाँ पर आपका दे रखा है A plus N minus one into क्या निकालेंगे, डी निकालेंगे। क्लियर। अब देखिए यहाँ पे बात करें ए ट्वेंटी निकालना है, ए एन कितना निकालना है, ट्वेंटी निकालना है, तो मैं ट्वेंटी निकाल देता हूँ। ट्वेंटी निकालने के लिए क्या करेंगे यहाँ पर ए की वैल्यू, ए कितना है आपका two plus N minus one कितना हो गया यहाँ पर बात करें तो एन कितना है आपका यहाँ पर ट्वेंटी है, तो एन ट्वेंटी है तो ये हो गया ट्वेंटी माइनस वन इंटू कितना हो गया माइनस का सिक्स हो गया। यहाँ पे बात करें देखिए टू प्लस यहाँ पे देखिए ट्वेंटी माइनस वन कितना हो गया नाइनटीन, नाइनटीन माइनस सिक्स करेंगे तो आपके पास कितना हो गया यहाँ पर माइनस करेंगे यहाँ पर तो कितना हो गया यहाँ पर माइनस का वन वन फोर हो गया यहाँ पर। क्लियर, कितना हो गया माइनस का वन वन फोर। अच्छा माइनस का वन वन फोर आपके पास हो गया, तो यहाँ से आप क्या करें यहाँ पर टू को लेस कर दें तो कितना आएगा माइनस आएगा, देन आपके पास क्या आएगा वन वन टू आ जाएगा। तो ये कितना आ गया यहाँ पर माइनस का वन वन टू कितना आया यहाँ पर ए ट्वेंटी आ चुका है। ए ट्वेंटी की जो वैल्यू है वो कितने आई है माइनस के वन वन टू आई है। अच्छा ए ट्वेंटी की वैल्यू आपको क्या दे रखी है माइनस के वन वन टू दे रखी है, इसका मतलब क्या है यहाँ पर ये करेक्ट आंसर है। क्लियर, तो आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा किस तरह से करना है क्वेश्चन नंबर यहाँ पे बात करें थ्री को। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, टिल then good bye.